हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। तो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे आपका हिंदी विषय और हिंदी विषय में आज हम देखेंगे हिंदी रचनाकार एवं उनकी रचनाएँ। ये आपके टेट, CTET और सुपर टेट में इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज चलिए यहाँ पे हम देखेंगे रचनाकार और उनकी रचनाएँ। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर देखिए कबीरदास। कबीरदास जी के द्वारा रचित है बीजक और साखी शब्द और रमैनी। और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे दूसरा सूरदास। सूरदास का सूर सरावली और साहित्य लहरी। और जयदेव का जो रचना है वो है गीत गोविंद। और तुलसीदास जी द्वारा रचित है रामचरितमानस, गीतावली, दोहावली, कवितावली, कृष्ण गीतावली, रामाज्ञा प्रश्नावली। दोस्तों ये जो रामाज्ञा प्रश्नावली है ये ज्योतिष ग्रंथ है और इसके अलावा इनकी रचना वैराग्य संदीपनी। और दोस्तों नेक्स्ट है वाल्मीकि। वाल्मीकि द्वारा रचित है रामायण। दोस्तों देखिए आप यहाँ पे रामचरितमानस जो कि तुलसीदास जी द्वारा रचित है और रामायण ये वाल्मीकि के द्वारा रचित है। तो दोस्तों अक्सर हम लोग जल्दी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि रामचरितमानस और रामायण एक ही समझने लगते हैं, जबकि दोनों के लेखक अलग-अलग हैं। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। मीराबाई, मीराबाई राग गोविंद गीत गोविंद का टीका। दोस्तों यहाँ पर देखिए एक सिमिलरिटी आपको देखने को मिलेगी। गीत गोविंद का टीका ये मीराबाई द्वारा कृत है और गीत गोविंद ये जयदेव के द्वारा। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज ना होइएगा। पे देखेंगे नेक्स्ट है मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा रचित है पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम। और दोस्तों यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है केशवदास के द्वारा, केशवदास रसिक प्रिया और कवि प्रिया। और यहाँ पर देखिए नरपति नाल के द्वारा बीसल देव रासो। और दोस्तों यहाँ पर देखिए चंद बरदाई, चंद बरदाई के द्वारा रचित है पृथ्वीराज रासो। और ये हिंदी का पहला विस्तृत महाकाव्य है जिसे चंदबरदाई के पुत्र जलहन ने पूर्ण किया था। दोस्तों देखिए चंदबरदाई द्वारा ये कृत तो है, लेकिन क्या होता है कि इनकी मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद इनके पुत्र जलहन ने इसको पूर्ण किया था। नेक्स्ट हम देखेंगे मैथिली शरण गुप्त साकेत, इनकी प्रसिद्ध रचना है, आपको पता ही, यशोधरा, जयद्रथ व्रत, नहुस, विष्णु प्रिया। दोस्तों साकेत में बारह सर्ग हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिनकी रचना प्रिय प्रवास, वैदेही वनवास और काव्य संग्रह इनका है चुभते चौपदे।
प्रेमचंद जी के द्वारा रचित देखते हैं गोदान, ये सब इनके उपन्यास हैं। सेवा सदन, प्रेमाश्रय, निर्मला, रंगभूमि, कर्मभूमि। और दोस्तों इनका एक प्रसिद्ध उपन्यास मंगलसूत्र, जो कि अपूर्ण उपन्यास है, यानी कि इनकी मृत्यु हो जाती है, इस वजह से ये पूरा नहीं हो पाता है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे फणीश्वर नाथ रेणु, मैला आंचल। ये देखिए, ये सारे जितने भी आपको मैं लिखाई हूँ, यहाँ पे जितना भी हम लोग पढ़ रहे हैं, ये सब आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये फणीश्वर नाथ रेणु, मैला आंचल। और माखनलाल चतुर्वेदी के, के काव्य संग्रह हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी। और इन यहाँ पे देखिए प्रसिद्ध कविता पुष्प की अभिलाषा माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा ही रचित है। दोस्तों देखिए माखनलाल चतुर्वेदी जी को हिम तरंगिणी प्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था हिम तरंगिणी के लिए माखनलाल चतुर्वेदी जी को। इसके पहले जब हम लोग पढ़ रहे थे तो हमने देखा भी था ये। और दोस्तों यहाँ पर देखिए रामधारी सिंह दिनकर, उर्वशी, कुरुक्षेत्र, रश्मि रथी, ये इनके काव्य संग्रह हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे जयशंकर प्रसाद जी के बारे में। यहाँ पे देखिए कामायनी, उर्वशी, झरना, लहर, ये इनके प्रसिद्ध रचनाएं हैं। और उपन्यास देखिए तितली, कंकाल, अंतिम नाटक इनका ध्रुव स्वामिनी। आगे हम देखते हैं दोस्तों सुमित्रा नंदन पंत, चिदम्बरा, कला और बूढ़ा चांद, ये इनके काव्य रचनाएं हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के विषय में। दोस्तों अनामिका, परिमल, जूही की कली, ये इनकी काव्य रचनाएं हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे अब महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा नीर, यहाँ पे देखिए निहार, रश्मि, नीरजा, शांतिगीत, दीपशिखा, यामा, ये इनकी काव्य रचनाएं हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक फैक्ट और जो अभी हम लोग इसके पहले वाली क्लास में पढ़ चुके हैं, यामा के लिए महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। और दोस्तों ये प्रथम महिला थी जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। और दोस्तों यामा में नीरजा, निहार, रश्मि और सांध्यगीत, इन सभी के गीतों का संग्रह है। अब हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर अमृतलाल नागर, सुहाग के नूपुर और एकदा नैमिषारण्य, मानस के हंस, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ नोट है। नोट में है कि सूरदास जी के जीवन को केंद्र में रखकर अमृतलाल नागर ने खंजन नयन की रचना की थी। यानी कि दोस्तों ये जो खंजन नयन इनकी रचना है ये किस किसके जीवन से संबंधित है? ये सूरदास जी के जीवन से संबंधित है। और दूसरा फैक्ट क्या है, अमृतलाल नागर ने उपन्यास मानस का हंस तुलसीदास को केंद्र में रखकर लिखा। दोस्तों जैसा कि यहाँ पर देखिए हमने देखा खंजन नयन जो है ये सूरदास के जीवन को केंद्र में रखकर अमृतलाल नागर ने रचना की और मानस का हंस तुलसीदास को केंद्र में रखकर इन्होंने रचना की। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये दोनों फैक्ट याद रखने हैं, क्योंकि देखिए मानस का हंस और खंजन नयन, खंजन नयन सूरदास, मानस का हंस तुलसीदास जी के जीवन से संबंधित है। तो यहाँ पे आपको ये दोनों फैक्ट याद रखने हैं और ये दोनों ही किसके द्वारा रचित है? अमृतलाल नागर के द्वारा। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। गजानंद माधव मुक्तिबोध, इनकी रचना चांद का मुंह टेढ़ा और विष्णु प्रभाकर हमारा मसीहा उपन्यास है इनका, बहुत ही पूछता है एग्जाम में। और गुनाहों का देवता धर्मवीर भारती की कृति है, ये भी बहुत ज़्यादा पूछता है। और सर्वेश्वर दयाल सक्सेना खूंटियों पर टंगे लोग। दोस्तों ये प्रमुख रचनाकार और उनकी रचनाएं हैं जिनको हम लोगों ने देखा और इनसे आपके क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो एक बार हम लोग फिर से रिवाइज कर लेते हैं सब। यहाँ पे देखिए कबीरदास जी के द्वारा कृत बीजक साखी शब्द रमैनी, सूरदास द्वारा सूरसरावली साहित्य लहरी, जयदेव के द्वारा गीत गोविंद और तुलसीदास जी द्वारा रामचरितमानस, गीतावली, दोहावली, कवितावली, कृष्ण गीतावली, रामाज्ञा प्रश्न और वैराग्य संदीपनी। और वाल्मीकि द्वारा रामायण लिखा गया, मीराबाई के द्वारा राग गोविंद, गीत गोविंद का टीका, मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम, और केशवदास के द्वारा रसिक प्रिया, कवि प्रिया, नरपति नाल के द्वारा बीसलदेव रासो, चंदबरदाई के द्वारा पृथ्वीराज रासो। और ये जो पृथ्वीराज रासो ये कंप्लीट नहीं हो पाया था, ये एक महाकाव्य है, इसको इनके पुत्र जलहन ने पूर्ण किया। मैथिली शरणगुप्त, साकेत, यशोधरा, जयद्रथ व्रत और नहुस विष्णुप्रिया। अयोध्या सिंह उपाध्याय के द्वारा रचित प्रिय प्रवास वैदेही वनवास काव्य संग्रह इनका चुभते चौपदे। और प्रेमचंद जी के द्वारा रचित गोदान, सेवासदन, प्रेमाश्रय, निर्मला, रंगभूमि, कर्मभूमि और मंगलसूत्र इनका अधूरा उपन्यास है। फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा लिखा गया मैला आंचल, माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा हिम किरीटनी और हिम तरंगिणी ये इनके काव्य संग्रह हैं। और पुष्प की अभिलाषा ये माखनलाल चतुर्वेदी की बहुत ही प्रसिद्ध कविता है। रामधारी सिंह दिनकर, उर्वशी, कुरुक्षेत्र, राम और रश्मि रथी। और जयशंकर प्रसाद के द्वारा कामायनी, उर्वशी और आंसू, झरना, लहर उपन्यास इनका तितली और कंकाल और अंतिम नाटक इनका ध्रुव स्वामिनी। सुमित्रा नंदन पंत के द्वारा लिखा गया चिदम्बरा और कला और बूढ़ा चाँद इनकी काव्य रचना है। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का देखेंगे अनामिका, परिमल, जूही की कली, ये इनकी काव्य रचनाएं हैं। महादेवी वर्मा, नीरजा निहार, रश्मि रथी और सांध्यगीत, दीपशिखा, यामा, ये इनके काव्य रचनाएं हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों वही फैक्ट है जो यामा के लिए महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था और ये पहली पहली महिला थी ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली। और इस यामा में इनके नीरजा निहार, रश्मि रथी और सांध्य गीत इनके प्रमुख गीतों का संग्रह है। अमृतलाल नागर के द्वारा रचित सुहाग के नूपुर, एकदा नैमिषारण्य, मानस के हंस और सूरदास के जीवन पर आधारित खंजन नयन की रचना है और अमृतलाल नागर ने ये लिखा है। और अमृतलाल नागर ने मानस का हंस लिखा, ये तुलसीदास के जीवन पर आधारित है। दोस्तों देखिए, ये आपको मैं बताऊं मानस का हंस, इसमें क्या रहता है कि तुलसीदास जी के बचपन के कुछ मार्मिक चित्रण हैं, जिसमें ये रहता है कि तुलसीदास जी जब घर बचपन में इनको घर से निकाल दिया जाता है तो वो जाते हैं, इनको भूख लगी रहती है और ये हनुमान जी के मंदिर पर जाते हैं, वहाँ ढेर सारे बंदर रहते हैं और इन्हें इतनी तेज़ से भूख लगी रहती है कि ये वहाँ पे जो भी चना वगैरह लोग डाले रहते हैं बंदरों को खाने के लिए, उसको बीन के खाने लगते हैं। और जब बंदर इनको खाते हुए देखते हैं तो बंदर इनके ऊपर झपटते हैं, बंदर इनको काटते हैं और ये इनको इतनी भूख लगी रहती है और ये बंदरों को काटते हैं। तो ये मार्मिक चित्रण अमृतलाल नागर ने अपने उपन्यास मानस के हंस में किया है, जो तुलसीदास जी के जीवन पर आधारित है। और यहाँ पर देखिए, गजानन माधव मुक्ति बोध, चांद का मुंह टेढ़ा, ये इनकी रचना है। विष्णु प्रभाकर, अमारा मसीहा, धर्मवीर भारती, गुनाहों का देवता, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, खूंटियों पर टंगे लोग। तो दोस्तों यहाँ तक हमने आज जो प्रमुख रचनाकार और उनकी रचनाएं आज इस वीडियो में कवर किया। आशा करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, क्योंकि मेरी मेहनत तभी सफल है जब आप अधिक से अधिक मेरी वीडियोज़ को शेयर करेंगे। और चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, अपनी मेहनत जारी रखिए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।